जय माता दी दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों फिर से हाजिर हूँ नई वीडियो के साथ। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, आज हम बात करेंगे पारिजात हर श्रृंगार के पौधे के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप जानते ही होंगे, ये पौधा बहुत ही पवित्र माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये पौधा स्वर्ग से लाया गया है। इसे सबसे पहले स्वर्ग में ही लगाया गया था। वहाँ से श्री हरि विष्णु इस पौधे को पृथ्वी पर लेके आए थे। उसके बाद से ही ये पौधा पृथ्वी पर उगाया जाता है। तो दोस्तों ये बहुत ही पवित्र है। इसकी फूलों की माला यदि आप विष्णु जी को अर्पण करते हैं तो लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको बना रहता है। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि इसके फूल साल में एक ही बार खिलते हैं और ये रात्रि के समय खिलते हैं, दिन में गिर जाते हैं। तो दोस्तों ये केवल ऐसा अकेला पौधा है जिसके हम गिरे हुए फूल भी उठाकर प्रभु को चढ़ा सकते हैं। वैसे तो नीचे गिरा हुआ फूल नहीं चढ़ाता, चढ़ाया जाता है पूजा में, पर दोस्तों पारिजात एक ऐसा पौधा है जिसका फूल आप नीचे से उठाकर प्रभु को चढ़ा सकते हैं। इसे अपने घर में लगाएँ, नकारात्मकता खत्म होती है। इसकी बहुत ही सुंदर खुशबू है, बहुत ही मनमोहक खुशबू होती है जिससे हर प्रकार की चिंता खत्म हो जाती है। इसमें अनेकों औषधीय गुण हैं दोस्तों। इसके जो पत्ते हैं ये बहुत ही खुरदरे टाइप के होते हैं। इन्हें आप रगड़ के देखेंगे तो ये खुरदरे होते हैं बहुत, और इन्हें उबाल कर पीने से आपके जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द भी ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों ये बहुत चमत्कारी पौधा है, इसे अपने घर में ज़रूर लगाएं। अपने घर में इसे लगाने से आपके घर में कोई बुरी शक्ति प्रवेश नहीं करेगी और दोस्तों इसकी खुशबू से आपकी सारी चिंताएं ख़त्म हो जाएंगी, लक्ष्मी जी का वास बना रहेगा। तो दोस्तों ये पौधा जितना चमत्कारी है उतना ही गुणकारी भी है। इसे अपने घर में ज़रूर लगाएं। इसके फूल बहुत ही सुंदर होते हैं। इस प्रकार से देखें आप, बहुत सुंदर फूल होते हैं और खुशबू भी बहुत अच्छी होती है इनकी। और दोस्तों विष्णु जी को ये फूल अर्पण करने से लक्ष्मी जी प्रसन्न रहती हैं। तो दोस्तों लक्ष्मी जी प्रसन्न होंगी तो सारे काम अपने आप ही बन जाते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही छोटी सी वीडियो है, छोटा सा उपाय है, करके देखेंगे तो लाभ अवश्य मिलेगा। इस पौधे को आप इस सीज़न में लगा सकते हैं। इस समय फूल खिले हुए हैं पारिजात के, ये देख सकते हैं आप, ये इसी सीज़न के फूल हैं जो अभी खिलने शुरू हुए हैं। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो। जय माता दी।